नमस्कार दोस्तों कैसे हो आप सब स्वागत है आप सभी का अच्छी टिप्स यूट्यूब चैनल में आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा छिपकली गिरने से क्या होता है दोस्तों आप इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक पूरा देखिएगा ताकि आपको पूरी जानकारी प्राप्थ हो सके तो चलिए शुरू करते हैं छिपकली की बनावट ऐसी होती है कि लोग उसे देखकर डर जाते हैं छिपकली जमीन पर, दीवारों पर, दरवाजे और खिड़कियों पर कहीं भी रेंगती हुई दिखाई दे सकती हैं कभी कभी अचानक छिपकली शरीर पर गिर जाती है और लोग डर जाते हैं हम आपको बता दें छिपकली का शरीर के कुछ हिस्सों पर गिरना शुब और अशुब माना जाता है शास्त्रों में प्रचलित शकुन शास्त्र में छिपकली के कई अंगों पर गिरने के संकेतों के बारे में विस्तार से बताया गया है चलिए हम आपको बताते हैं कि छिपकली के शरीर पर गिरने से किस तरह के शुब और अशुब संकेत होते हैं शुब संकेत नौकरी में मिलता है प्रमोशन अगर आप कहीं बाहर जा रहे हैं और आपको छिपकली की पूर्व, उत्तर, दिशाओं में आवास सुनाई दे तो आपके लिए यह शुब संकेत है माना जाता है कि आपको धन की प्राप्ती होती है और नौकरी पेशा लोगों को प्रमोशन का अफसर प्राप्त होता है धन दौलता बढ़ता है नाक पर अगर छिपकली गिरे तो इसे भाग्योदय का संकेत माना जाता है पुरुष के कान पर छिपकली का गिरना शुब होता है पुरुष के दाएं कान पर छिपकली का गिरना आभूशन प्राप्ती का संकेत देता है वहीं बाएं कान पर छिपकली का गिरना आयू में व्रिध्धी का संकेत होता है पेट पर छिपकली के गिरने का संकेत होता है कि आपको किसी आभूशन की प्राप्ती हो सकती है मान सम्मान बढ़ता है जोतिश के अनुसार गर्दन पर भी छिपकली गिरने के कई अर्थ होते हैं गर्दन पर छिपकली गिरना इस बात का संकेत देता है कि आपको यश्व वैभव की प्राप्ती होने वाली है, साथ ही आपका समाज में मान्क सम्मान बढ़ता है वही दाहिने हाथ पर छिपकली गिरना भी शुब संकेत माना जाता है साथ ही ये भी हो सकता है कि जल्द ही आपको कहीं से धन लाब हो बिजनेस में काम्याभी अगर छिपकली की तीसरे और चौथे प्रहर में पूर्व दिशा की और आवास सुनाई तो शकुन शास्त्र के अनुसार यहां आपके लिए शुब संकेत है माना जाता है कि इससे धन की प्राप्ती होती है और व्यापारी के बिजनेस में फाइदा होने लगता है वहीं अगर लेफ्ट साइड के कंधे पर छिपकली गिरे तो इसका मतलब है कि आपके शत्रू बढ़ने वाले हैं अशुब संकेत पैसे और बिजनेस में नुकसान माना जाता है कि अगर किसी के बाएं पैर के तलवे पर छिपकली गिरे तो इसका मतलब है कि आपको अपने बिजनेस में नुकसान जेलना पड़ सकता है जोतिश के जानकारों के मुताबिक किसी की भौह पर छिपकली का गिरना पैसों की हानी की तरफ इशारा करता है इसके अलावा बाएं हाथ पर छिपकली गिरने से संपत्ती की हानी हो सकती है घर में होता है जगडा पुरुष की दाढ़ी पर छिपकली गिरना अशुब संकेट माना जाता है कहा जाता है कि पुरुष की दाढ़ी पर छिपकली गिरने से उसका सामना किसी भयावा घटना से हो सकता है किसी के भाँह पर छिपकली का गिरना बेहद अशुब माना जाता है इससे उस व्यक्ति को भारी धन संकट का सामना करना पड़ सकता है बाएं आख पर छिपकली गिरने का संकेत भी किसी बड़ी हानी से होता है अगर पीट के मध्य पर छिपकली गिरती है तो घर पर कलहकलेश की स्थिती बन सकती है वहीं बाएं पैर पर छिपकली के गिरने से बीमारी और कलह की संभावना बढ़ती है तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही अगर आपको जानकारी पसंद आई है तो वीडियो को छोटा सा लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी का बटन जरूर दबा लें धन्यवाद